दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि बहुत से बच्चों रिजल्ट आ चुका है और रिजल्ट अच्छा रिजल्ट भी आया है, बुरा रिजल्ट भी आया है। बुरे रिजल्ट की कोई बात नहीं करता, आज हम इस वीडियो में बुरे रिजल्ट की बात करने वाले हैं कि रिजल्ट नेगेटिव क्या है। और इसमें मैं समझाने वाला हूं S Y C, S Y C T, S Y C P, R W हमारा होता है, पी होता है, ab होता है, क्या होता है, सब बताने वाला हूं मैं। ध्यान से इतना और इस वीडियो प्यार बरसाना कि बहुत से बच्चे ऐसे हैं वहां तक वीडियो नहीं पहुंच पाती, आप नहीं शेयर करोगे बेनिफिट नहीं होने वाला। सीधा मेन पॉइंट बताता हूं। सबसे पहले क्या आता है, रिजल्ट पर लिखा आता है पी। अगर आपके रिजल्ट में लिखा हुआ आ रहा है पी, पी मतलब क्या हो गया, पी मतलब हमारा यह हो गया कि आप पास है। पी मतलब क्या हो गया, आप हो चुके हैं पास, आराम से, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। अगर आपके रिजल्ट में लिखा आ रहा है ए बी, ए बी मतलब क्या होता है, अब्सेंट। ए बी मतलब क्या है हमारा, अब्सेंट, ठीक है। तो ये ना याद रखना, ये कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको बताऊंगा कि करना क्या है। अगर आपके रिजल्ट में आज है S Y C, S Y C P या SYCT, ठीक है, लिखा हुआ आ चुका है, तो मैं बताऊंगा आपको कैसे क्लियर करना है। कई बार रिजल्ट पर लिखा आता है I M P R B, तो उसका मतलब क्या होता है, ठीक है, ध्यान दो। सबसे पहले कुछ टर्म्स हमारी होती हैं जिनको जानना बहुत जरूरी है। सबसे पहले आता है SYC, एक मिनट आराम से, हाँ, SYC, इसका मतलब क्या होता है, SYC। देखो SYC का मतलब जानते हैं पहले। SYC होता है subject yet to be cleared, ठीक है। इसका हमारा सीधा सीधा मतलब होता है कि सब्जेक्ट जो है आपका क्लियर नहीं हुआ, इसका मतलब ये आप प्रैक्टिकल एंड थ्योरी में दोनों में फेल हैं। ये बात ध्यान सुनना, प्रैक्टिकल एंड थ्योरी दोनों में फेल है तो आपको क्या है, फिर से एग्जाम देना पड़ेगा। अब उन बच्चों को करना क्या है, वीडियो के एंड में बताऊंगा कि रीचेकिंग के साथ आपको अप्लाई करनी है, रिवैल्यूएशन करना चाहिए, रिवैल्यूएशन करना चाहिए या रीचेकिंग करनी चाहिए, उससे क्या प्रोसेस हो रहा सब बताने वाला हूं। सारी समस्या का समाधान इसी वीडियो में मिलने वाला है, बस प्यार बरसाना, ध्यान से इतना कोई पार्ट स्किप मत करना। SYC क्लियर हो गया। SYC का मतलब क्या है, subject yet to be clear, अभी सब्जेक्ट क्लियर नहीं है, जिसमें सीधा सीधा मतलब ये है आप थ्योरी एंड प्रैक्टिकल दोनों में फेल है। कड़ी बात है बट रियलिटी है, ठीक है। दूसरा, कई बार रिजल्ट में लिखा हुआ आता है SYCP, एक मिनट इससे मैं थोड़ा ब्लैक से कर लूं, हाँ, कई बार रिजल्ट में लिखा हुआ आता है SYCT, जो हमारे छोटे भाई बहन है उनके रिजल्ट में लिखा हुआ क्या आ रहा है, SYCT लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। तो उनको करना क्या है बताऊं ना मैं आपको, पहले इसका मतलब जान लेते हैं। Subject yet to be clear theory. इसका मतलब यह है कि अभी आपको थ्योरी में सब्जेक्ट जो है वो क्लियर करना है आपको, ठीक है। याद रखना इस पॉइंट का एक एक पॉइंट का डिटेल में हम मतलब समझ रहे हैं क्या है क्या नहीं हमारा। यानी इससे हमें यह मालूम पड़ रहा है कि आपका जो सब्जेक्ट होने वाला है जिनके रिजल्ट में लिखा हुआ आ गया, देखो कई बार क्या है ना, दिखाता हूँ आपको मैं, एक चीज दिखाता हूँ, ध्यान देना, ये आपको विजिबल है मेरे ख्याल से आप सबको विजिबल हो रहा अच्छे से, ठीक है। कई बार रिजल्ट में लिखा हुआ आता है, रिजल्ट में क्या लिखा हुआ आता है ध्यान देना, देखो ये हमारा क्या होने वाला है, डेटा एंट्री का होने वाला है। थोड़ा मैं हाईलाइट कर रहा हूं, अब देखो दिख रहा है आपको, जिसका कोड क्या होने वाला है, डबल थ्री सिक्स हमारा होने वाला है। थ्योरी में बच्चा क्या है, फेल है, छह नंबर आए उसके। प्रैक्टिकल में क्या है, पास है, कितने आए, पचास नंबर है, ठीक है। अब इसमें क्या है हमारा सीधा सीधा टोटल मार्क्स कितने हो रहे हैं, इनको प्लस इतना आ गया हमारा छप्पन नंबर आ रहा है। बच्चा क्या है, SYCT आ गया, मतलब क्या है, बच्चा थ्योरी में क्लियर नहीं है। वहीं इकोनॉमिक्स होने वाला है, कोड क्या होने वाला है ध्यान देना, कोड हमारा होने वाला है थ्री वन एट हमारा होने वाला है। अब इसमें क्या हो ध्यान देना, बच्चे क्या है थ्योरी में इतने मार्क्स आए हैं, चौदह नंबर आए हैं, और इसमें मान लो कि प्रैक्टिकल बच्चा दिया नहीं है, ठीक है। और इसमें क्या है SYC लिखा हुआ गया। जिन सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल होते हैं उनमें प्रैक्टिकल हो रहा तो उसमें आप फेल है, और जिन सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल नहीं होते तो उसमें क्या है सीधा सीधा SYC लिखा हुआ है, मतलब क्या है थ्योरी में आप फेल हो, ठीक है। बात क्लियर हो रही है। अकाउंटेंसी भी सेम ऐसी है, चौदह मार्क्स है, और इसमें क्या है आप थ्योरी में पास नहीं हो आप, ठीक है। तो लाइन क्लियर हो रही है। जिन सब्जेक्ट में SYC लिखा हुआ है और उसमें थ्योरी एंड प्रैक्टिकल दोनों है तो दोनों में आप फेल हो। ये पॉइंट क्लियर हुआ। देखो हमारा ये ट्राई होता है कि हर एक कॉन्सेप्ट को डिटेल में डिटेल में समझाना, नहीं आएगा समझ में फायदा कुछ नहीं हो रहा। अब आगे चलते हैं हमारा SYC, अब दूसरा आता है हमारा SYCP। इसमें क्या आता है, SYCP में हमारा ये आता है subject yet to be cleared practical. देखो सब्जेक्ट क्या है हमारा प्रैक्टिकल में क्लियर नहीं है, साफ साफ क्या बोला है, subject yet to be clear practical, यानी अभी वो सब्जेक्ट जो है हमारा प्रैक्टिकल में क्लियर नहीं, यानी आप प्रैक्टिकल फेल हो, आपको प्रैक्टिकल एग्जाम फिर से देना पड़ेगा। अब ये तो बात हो रही है उन बच्चों की जो नॉर्मली है, कई बार लिखा हुआ आता है लास्ट नाम जो मुझे लग रहा है RW, कॉमन नहीं बता रहा आपको मैं, RW लिखा हुआ आता है। इसका मतलब क्या होता है, रिजल्ट क्या है हमारा वेटिंग पर है, रिजल्ट वेटिंग का मतलब क्या होता है पहले वो समझते हैं, ठीक है। रिजल्ट वेटिंग का मतलब क्या होता है, कुछ ऐसा हुआ एग्जाम हॉल में, आपने कुछ करा हो रहा, ठीक है, आपने या तो चीटिंग करी होगी या तो चीट होगी जो आपके आंसर शीट के साथ अटैच कर कर भेजी है और वो चेक करने टाइम पर उनको मिली है और उसमें क्या किया, रिजल्ट वेटिंग। अब क्या हो रहा, आपके पास घर पर आया रहा एक नोटिस, ये चीट जो है आपकी नहीं है, पूरी एप्लीकेशन जो हो रहा अपना समाधान लिखकर आपको सेंड करना पड़ेगा, वो एड्रेस हो रहा वहां पर आपको सेंड करना पड़ेगा, उसके बाद ही जाकर ये RW आपका हटेगा, ठीक है। लाइन क्लियर हुई, ये बात तो सबकी हमारी, ठीक है। अब एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ आपको मैं, पी मतलब क्लियर हो गया, ab मतलब पी मतलब पास है, ab मतलब एब्सेंट हो आप, SYC मतलब क्या है, आप थ्योरी एंड प्रैक्टिस दोनों में फेल हो, SYCT मतलब क्या है, subject yet to be clear theory, यानी क्या है, थ्योरी में आप क्लियर नहीं हो, थ्योरी पास करनी बहुत कंपलसरी है, थ्योरी एग्जाम फिर से आप देना पड़ेगा। अगर आपका प्रैक्टिकल पास है तो आपसे रखें प्रैक्टिकल में क्या है, यहां लिखा हुआ साफ साफ SYCP, तो मतलब प्रैक्टिकल फिर से आपको देना पड़ेगा, और RW मतलब क्या है, रिजल्ट वेटिंग। अब ये बात तो इंक्योर है, ठीक है। अब एक चीज और समझते हैं यहाँ से, हाँ अब ना देखो क्या होता है क्लास टेंथ एंड ट्वेल्थ के, ठीक है। अब आपको क्लियर कैसे करना है, अब पास कैसे होना है उसका जुगाड़ बताता हूं मैं, ठीक है। बहुत सिंपल सा वे है, दो फॉर्म हमारी होती है, देखो मैं सबको लेके आया हूं आपके लिए और बहुत बढ़िया वीडियो होने वाली है, बस इस वीडियो लाइक भी करना, ठीक है। मुझे पता है अभी लाइक करने की हालत पे नहीं हो, बट स्टिल नॉलेज मिल रही है आपको, ठीक है, इसलिए मैं बोल रहा हूं रीचेकिंग। और दूसरा क्या होता है, रिवैल्यूएशन चार्जेस क्या होते हैं हमारे, पहले इनका मतलब समझते हैं आपसे, फिर बताऊं क्या चार्जेस होंगे हमारे, ठीक है। एक पूरी टेबल बनाया तो आपको मैं, क्लियर आपको हो जाए क्या है क्या नहीं है, ठीक है। ये हमारा होने वाला है Rechecking के लिए होने वाला है, और ये री इवैल्यूएशन हमारा होने वाला है, और ये कोर्स होने वाला है, ये हमारे टेंथ वाले बच्चे हो रहे हैं, और ये क्या हो रहा है हमारे ट्वेल्थ वाले बच्चे। ये हमारा तीन सौ रुपये, ये हमारा तीन सौ रुपये, और ये क्या है साफ साफ लिखा हुआ है क्या, नॉट एप्लीकेबल, और यहां पर इतना है आठ सौ रुपये। इसका मतलब क्या है पहले डिटेल में समझते हैं, डिटेल में क्या है ध्यान देना, मैं थोड़ा कलर चेंज कर लूँ इसका, ठीक है, अब थोड़ा सही रहेगा। हाँ डिटेल में क्या है, Rechecking Rechecking का मतलब क्या होता है पहले वो समझो। रीचेकिंग का मतलब होता है पेपर जो होगा वो आपका चेक हो रहा। चेक का मतलब क्या हो रहा, आपने पेपर अटेम्प्ट करा, ठीक है, अटेम्प्ट करा, उसके मार्क्स जो होंगे, जो आपको मार्क्स मिले, मान लेते हैं कि 15 नंबर 20 नंबर आपको मिले हैं, मान लेते हैं 20 नंबर मिले हैं, तो रीचेकिंग में आपने फिलिंग करी है तो उसमें क्या हो रहा, वो जो पेपर हो रहा आपकी टोटलिंग चेक होगी, 2 नंबर, 4 नंबर, 6 नंबर, 8 नंबर, ऐसे टोटलिंग चेक होगी। टोटलिंग चेक होने के बाद ऐसे टोटलिंग चेक होगी, चेक करने के बाद क्या हो गया, ये पूरा प्रोसेस होगा, उसे क्या बोलते हैं, Rechecking Re-evaluation क्या बोलते हैं, री इवैल्यूएशन का मतलब हमारा होता है, इवैल्यूएशन बोलते हैं, इसका मतलब हमारा ये होता है पेपर फिर से चेक हो रहा आपका, हर एक क्वेश्चन। अच्छा इसमें 2 नंबर मिले हैं, फिर चेक करते हैं क्या लिखा हुआ इसने, फिर 2 नंबर मिलेंगे, फिर इसमें चेक कर, फिर देख रहे हैं, अच्छा इसमें 1 नंबर क्यों गया, 3 नंबर रहते हैं। ऐसे कोई क्वेश्चन ऐसा तो मिस तो नहीं हुआ, लाइक ऐसी ऐसी चीजें क्या है, पूरी तरह से पेपर खोल के फिर से चेक करना, उसे क्या बोलते हैं, री इवैल्यूएशन बोलते हैं। अब ये चॉइस आपके ऊपर है, आप कितना श्योर हो पेपर को लेकर, ठीक है। अगर आपको हटाना है S Y C, S Y C P या SYCT हटाना है, तो मैं आपको बोल रहा हूं कि ये दोनों चीज को ध्यान से समझकर, आंखें बंद करते एनालाइज करकर ही अप्लाई करना। कोर्स क्या होने वाले हैं, ये हमारा 10th class में बच्चे होने वाले हैं, जिसमें रीचेकिंग जो है दोनों मोड अवेलेबल है। इसमें क्या है, रीचेकिंग आप अप्लाई करना चाहते हो, 10th वाले बच्चों या 12th वाले बच्चों, दोनों में से कोई बंदा अप्लाई कर सकता है आराम से। 300 रुपये चार्जेस होंगे, ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है, आराम से आप फॉर्म फिल कर लेना और आपका काम हो जाएगा। वहीं री इवैल्यूएशन जो है 10th class वाले बच्चों के लिए एप्लीकेबल नहीं है, सॉरी, जितना उससे उससे उतना पाता, बट ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। वहीं 12th वाले बच्चे हैं उनके लिए ये ऑप्शन अवेलेबल है। कितना अमाउंट पे करना पड़ेगा, 800 रुपये। आप 800 पे करोगे, आपका पेपर खुलकर पूरा खुलेगा और पेपर पूरा चेक हो रहा। तो ये मुझे लगा कि आपके साथ वीडियो शेयर करनी चाहिए थी और मैंने आपको डिटेल में बता दिया कि इसका मतलब क्या होता है हमारा, इन सब का मतलब क्या होता है। देखो वीडियो में ना मेहनत करी है और आपके बहुत से डाउट से एक वीडियो के माध्यम से मैंने क्लियर किया है और उम्मीद है कि जो बंदे लास्ट टाइम में वीडियो देख रहे हैं ना उनको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। तो करना क्या है, उन बच्चों को बोलना कि हाथ जोड़ कर सुनना। बहुत से बच्चे हैं बहुत कंफ्यूजन दिमाग के अंदर, आपके अंदर भी कंफ्यूजन थी जब भी आप लोग ये वीडियो आप देख रहे हो, ये वीडियो शेयर करना। बहुत सारे ग्रुप बने हुए हैं, टाइम ग्रुप बने होते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप बने होते हैं, वहां पे वीडियो पहुंचा दो। ये जो बच्चा एक बार वीडियो देख लेना उसके सारे कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर करने का मैंने सोचा था और वो क्लियर हुए भी आपके। मुझे उम्मीद है कि 95% क्लियर आपके कर दिए, 5% और डाउट होंगे, करना क्या है, कमेंट डाउट पूछे, हमारी टीम आपकी हेल्प करेगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से वीडियो शेयर करना, बहुत से बच्चे दिमाग में डाउट है उनके डाउट सारे क्लियर करना, वो आपको ब्लेसिंग देंगे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप नए हो चैनल सब्सक्राइब जो करना और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हरे कृष्णा।